अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम देखने जा रहे हैं दोबारा से बर्थ से लेके दो साल तक की बच्चों की किताबों को, और अब उनमें हम देखेंगे कि क्या Contextual Attribute होने चाहिए जो कि इन बच्चों के लिए ज़रूरी हैं और ये बच्चे उन किताबों के साथ अपना रिलेशनशिप बिल्डअप कर सकें। तो सबसे पहली चीज़ जो हमारे सामने आती है बर्थ से लेके दो साल तक के बच्चों के लिए, वो ऑब्वियस है कि इन किताबों में मिनिमम वर्ड्स होते हैं और मैक्सिमम सिंपल तसावीर होती हैं, और हम तसावीर के थ्रू अपनी कहानी, अपना प्लॉट, अपना थीम प्रेजेंट करने जा रहे होते हैं। तो अब हम सबसे पहले देखेंगे कि इतने छोटे बच्चे जो बर्थ से लेके दो साल तक के हैं, उनकी किताबों में Visuals की क्वालिटी क्या होनी चाहिए। सो, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि विजुअल अट्रैक्टिव होनी चाहिए ताकि बच्चे उन्हें बार बार देखना चाहें, बार बार टच करना चाहें, बार बार महसूस करना चाहें। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि बच्चे किताब की तरफ तभी आएंगे जब उसमें अट्रैक्टिव और खूबसूरत Visuals रिप्रेजेंट हो रही होंगी। सो, अगर हम किसी भी कैरेक्टर को उसके अंदर हम फिजिकल एंटिटी में पेश करते हैं तो उसके अंदर हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अट्रैक्टिव बनाने के लिए चाहते हैं कि कंट्रास्टिंग कलर्स हों, ब्राइट कलर्स हों, ऐसे रंग हों जो बच्चों की आंखों पे ना चुभें और सिंपल कलर्स हों जिनमें मल्टीपल शेड्स ना हों, ताकि बच्चे आसानी के साथ उस कैरेक्टर को या उस एंटिटी को पहचान सकें, रिकग्नाइज कर सकें, अपने मेमोरी में फिक्स कर सकें। Then सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इस उम्र के बच्चों की जो बेसिक नीड है वो मोहब्बत है और कॉन्फिडेंस है। कॉन्फिडेंस उन्हें तब आता है जब उस कैरेक्टर को पहचान लेते हैं और उस किताब को जब पढ़ रहे होते हैं या पेज बार बार उलट रहे होते हैं तो उनको लगता है हमें ये समझ आ रही है, तो उनका कॉन्फिडेंस ट्रिगर होता है। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि किताबों के अंदर हम ना ऐसे रंग, ना ऐसे कैरेक्टर, ना ऐसे एलिमेंट्स शामिल करें जिससे बच्चे खौफजदा हो जाएं, जिससे बच्चे परेशान हो जाएं या उनके अंदर एंजाइटी डेवलप हो जाए। डेफिनेटली उससे उनका और किताब का रिलेशनशिप लाइफ लॉन्ग इफ़ेक्ट हो सकता है। किताबों के अंदर हम बच्चों में पॉजिटिव फीलिंग कैसे डेवलप कर सकते हैं with the help of colours, with the help of lines. और कलर अगर पेस्टल कलर होते हैं, सॉफ्ट कलर होते हैं, तो बच्चों के अंदर एक पॉजिटिव, एक लविंग फीलिंग और एक केयरिंग फीलिंग कलर्स के थ्रू डेवलप की जा सकती है। Visuals के अंदर कलर्स जो हैं ब्राइट भी हो सकते हैं, प्लेन कलर्स भी हो सकती हैं और डायनामिक लाइंस भी हो सकती हैं, पर वो ऐसी होनी चाहिए कि बच्चे कॉम्प्रीहेंड कर सकें, समझ सकें, अंडरस्टैंड कर सकें कि ये विजुअल है किस चीज़ की। वो विजुअल इतनी कंफ्यूजिंग नहीं होनी चाहिए कि बच्चे उसे समझने से कासिर हो जाएं। डेफिनेटली जब वो नहीं समझेंगे तो उनका किताब से बॉन्डिंग वीक होती चली जाएगी।
जब हम Visuals बनाते हैं बर्थ से लेके दो साल तक के बच्चों के लिए, तो एक चीज़ बहुत ही ज़रूरी है कि जो कैरेक्टर जो कुछ करने जा रहा है या जो एक्शन में, वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, डायरेक्ट होना चाहिए और नोटिसेबल होना चाहिए। अगर उसमें कैरेक्टर वॉक कर रहा है तो वो बिल्कुल वॉक करना चाहिए, इसके अलावा उसमें कोई और एलिमेंट प्रोमिनेंटली नज़र नहीं आना चाहिए। अगर कोई ऐसा कैरेक्टर है जो उड़ रहा है तो उस कैरेक्टर को सफ़े पे ऐसे दिखना चाहिए कि जैसे वो सिर्फ उड़ रहा है और मेन फोकस और अट्रैक्शन और आपको आइडेंटिफाई हो कि ये वो कैरेक्टर है जो फ्लाई कर रहा है। अगर कोई चीज़ एस्टॉनिशिंग है और कोई वहाँ पे बिल्ली मौजूद है और बिल्ली आपका मेन कैरेक्टर है, तो उस बिल्ली को प्रोमिनेंटली सफ़े पे नज़र आना चाहिए और ये वाज़ेह होना चाहिए कि आपका मेन मकसद उस कैट को दिखाना है और कोई नहीं है। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि इतने छोटे बच्चे पेज पे ढेर सारे ऑब्जेक्ट्स को आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। सो सिंपल ऑब्जेक्ट्स साफ़ सुथरे और ख़ूबसूरत रंगों में आज जब बच्चों को नज़र आते हैं तो ना सिर्फ वो उन्हें आइडेंटिफाई करते हैं बल्कि दूसरी जगहों पे उसको रिकग्नाइज़ भी कर सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं Visuals के जो हम कॉन्टेक्स्ट में सामने रखते हैं जब हम बच्चों की किताबों को सेलेक्ट कर रहे होते हैं। Thank you so much.